Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel Beauty and Hairstyles. Friends, आपका अगर आपके भी makeup में makeup करते वक्त लाइंस पड़ जाती हैं तो क्या करें? ये आप ही का ही क्वेरी है, आप ही का ही क्वेश्चन है जिससे रिलेटेड मैं आज आपके लिए लाई हूँ कि अगर makeup करते वक्त makeup में लाइंस क्यों पड़ जाती हैं और उनके लिए क्या करें। देखिए, काफ़ी रीजंस हो सकते हैं अगर makeup में लाइन पड़े। लाइन पड़ जाने का मतलब है कि makeup में क्रैक आ गया, ठीक है। एक चीज़ और है, makeup में लाइन पड़ जाने का मतलब है कि आपका makeup आपकी क्रीज किसी एरिया पे इकट्ठा हो गया, तब लाइंस पड़ जाती हैं। अगर आप अपने makeup को बहुत ही ज़्यादा आप प्रोडक्ट के साथ उसको लेयरिंग करोगे तो उसमें क्रैक आएंगे, then lines create होंगी। Then अगर आपने प्रॉपरली अपने स्किन को प्रेप नहीं किया है then lines आएंगी। तो फ्रेंड्स, इसके रीजंस के बारे में हम रेगुलरली बात करते रहेंगे और आज का जो है makeup स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। तो makeup करने से पहले सबसे पहले जो चीज़ होती है हमारे पास हाइड्रेशन करना। देखिए, जैसे कि आप जानते हैं विंटर्स का सीज़न चल रहा है, ठीक है ना, तो आप अपने makeup को ना makeup स्टार्ट करने से पहले हाइड्रेशन बहुत ज़्यादा अच्छे से करें, क्योंकि विंटर के सीज़न में ऑलरेडी फेस पे ड्राइनेस आ, आ जाती है। ऑलरेडी जिसके जो फेस होते हैं, जिनके अगर ऑयली फेस भी होते हैं ना, उनके भी ड्राइनेस आ जाती है। तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें, अपने जो फेस है आपका उसे अच्छे से मॉइस्चराइज़र से उसे हाइड्रेट करें। तो प्रॉपरली मॉइस्चराइज़र लगाना है और इसको लीव करना है दो से तीन मिनट के लिए। और ये जो एरिया है यहाँ पर ज़रूर लगाएं और आइज़ के सराउंड इस एरिया में लाइन लाइंस आने के चांस ज़्यादा होते हैं तो यहाँ पे ज़रूर लगाएं। और मॉइस्चराइज़र तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, तो मॉइस्चराइज़र को तो स्किप बिल्कुल भी ना करें, बिल्कुल भी ये सोच के ना करें कि मॉइस्चराइज़र अगर नहीं लगाएंगे तो हमारा काम चल जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें। तो मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाएं। नेक्स्ट स्टेप होता है आपका प्राइमर का। तो यहाँ पे मैंने कलर बार का अपना प्राइमर लिया है, this one, और ये बहुत ही अच्छा प्राइमर है, फ्लॉलेस बेस जो है आपका बना के रेडी करता है और बहुत ही अच्छी फिनिशिंग देता है। तो यहाँ पे हमने अपने कलर बार का प्राइमर लिया है और ये थोड़ा ट्रांसपेरेंट होता है, आपके पोर्स को अच्छे से मिनिमाइज़ कर देगा और आपको makeup को एक फ्लॉलेस लुक देगा। जब भी आपने प्राइमर लगाना है छोटे-छोटे पोर्शंस में लगाना है, ठीक है, पूरे फेस को प्राइम करना है अच्छे से और छोटे-छोटे जो पोर्शन है उनमें आपने प्राइमर लगाना है। जैसे कि आप देख रहे हैं, जब भी प्राइमर लगाना है तो हमेशा सर्कुलर फॉर्म में लगाना है। और प्राइमर लगाते वक्त आप ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं, हैंड का भी यूज़ कर सकते हैं। ये कम्प्लीटली आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आप पे डिपेंड करता है। कोई ब्रश से लगाता है, कोई मॉइस्चराइज़र भी ब्रश से लगाते हैं। मैं प्राइमर ऑलमोस्ट जो है हैंड से ही लगाना प्रेफर करती हूँ। मुझे अच्छे से फील हो जाता है वो हैंड पे, इस वजह से मैं उसे हैंड पे लगाना, हैंड से लगाती हूँ। ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है कि आप ब्रश से नहीं लगा सकते, तो ऐसा कुछ नहीं है, आप ब्रश से भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट बात है हमारे कलर करेक्शन की। कलर करेक्शन के लिए मैंने यहाँ पे एक रेलोन का 303 शेड लिया है, दैट इज़ ऑरेंज शेड. और ये जो शेड है आपके कलर करेक्शन के लिए बहुत ही अच्छा शेड है, ठीक है। तो इसको हमने क्या किया है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इस तरह का फ्लैट ब्रश लिया है जिस पे मैंने 303 शेड लिया है और इस शेड को मैंने अपने ब्रश पे लिया एंड then मैं इसे अप्लाई करना स्टार्ट करती हूँ। अप्लाई करने के लिए मैं अपने इस एरिया पे कवर करूँगी इसे, जैसे कि आप देख रहे हैं, तो इसको प्रॉपरली कवर करें, अच्छे से आपने इसे कवर करना है। देखिए ये जो है ऑरेंज शेड होती है, जो आपके अंडर आईज पे जो प्रॉब्लम्स होती हैं उन्हें न्यूट्रलाइज करती है, यानी कि जैसे ब्लैक हेड्स वगैरह की प्रॉब्लम होती है उन्हें न्यूट्रलाइज करेगी। तो इस एरिया पे आपने इसे लगाना है। अब आप दोनों में डिफरेंस देख रहे होगे, है ना। तो ये थोड़ा आपको लाइट लग रहा होगा, ये आपको थोड़ा सा डार्क लग रहा होगा, है ना। तो सेम मैं दूसरे साइड भी इस तरह से इसे अप्लाई करती हूँ, अपना ऑरेंज करेक्टर, और इसे यहीं पे ब्लेंड कर लेती हूँ। फेस पे कहीं और कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिस वजह से, यानी कि प्रॉब्लम तो मेरी यहाँ भी नहीं है, जस्ट आपको अगर अप्लाई करना है तो इसी तरीके से करना है। बहुत ही कम प्रोडक्ट के साथ काम करना है, ज़्यादा प्रोडक्ट के साथ काम नहीं करना है। अब इसको यहीं पे ब्लेंड भी करना है। ब्लेंड करने के लिए मैंने अपना ब्लेंडर भी यहाँ पर लिया है, जो कि एक डैम ब्लेंडर है, और इसकी हेल्प से मैं इसे यहाँ पर ब्लेंड कर लेती हूँ। ब्लेंड करते वक्त आपको कभी भी ओवर ब्लेंड नहीं करना, इस तरह से कभी भी आपको ओवर ब्लेंड नहीं करना है। ओके, तो ये वाला फॉर्मेशन रहेगा आपका। नेक्स्ट ओवर ब्लेंड नहीं करना। अगर ओवर ब्लेंड ब्लेंड करोगे तो आपका जो हाइड हो, जो आपने हाइड करना है अपने डार्क सर्कल्स, वो हाइड नहीं होंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। तो ये हो गया है हमारा कलर करेक्शन का पार्ट। अब देखिए इसको हमने न्यूट्रलाइज करना है। न्यूट्रलाइज करने के लिए मुझे क्या करूँगी, मैं एक अपने ही स्किन का, अपने ही स्किन का एक कंसीलर शेड लूँगी, जो कि यहाँ पे एफ एस टू नाइन मैंने यहाँ पे लिया है, एफ एस टू नाइन, जो कि सेम मेरी ही स्किन का है, और इसको मैं जस्ट इसके ऊपर अप्लाई कर लेती हूँ। ये करेगा, इसको न्यूट्रलाइज करेगा। मीन्स टू से जो मैंने ऑरेंज करेक्टर लगाया है ना, उसे न्यूट्रलाइज करेगा। इनको न्यूट्रलाइज करना है। और इसे अप्लाई करने के बाद मैं अगेन इसे ब्लेंड कर लेती हूँ अपने ब्लेंडर की हेल्प से। ये जो पार्ट होता है ना, ये जो कटिंग वाला पार्ट होता है, इसकी हेल्प से इसे ब्लेंड कर लेती हूँ। जस्ट लाइटली हमने इसे ब्लेंड करना है। सो फ्रेंड्स देखिए मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है और अब ये प्रॉपरली मैनेज हो गए मेरे डार्क सर्कल्स, इनको ही हमने मैनेज करना था। नेक्स्ट जो मेरा पार्ट है वो है अपना फाउंडेशन अप्लाई करने का। तो यहाँ पे मैंने मामा अर्थ का फाउंडेशन लिया है। ये है मेरे पास मेरा मामा अर्थ का फाउंडेशन, जो कि मेरी ही शेड का है, that is beige glow. ये क्या है, बीज ग्लो शेड, और इसे ही मैं यूज़ कर रही हूँ।
सो ये
जो फाउंडेशन है इसको हम अपनी makeup प्लेट पे ले लेते हैं। ये है मेरी makeup प्लेट और इसको मैं यहाँ पे कम से कम दो पंप, तीन पंप मैंने इसके लिए हैं अपने फाउंडेशन के, और ये जो है मेरे लिए सफिशिएंट है। इसके थ्री पंप्स जो है मेरे लिए सफिशिएंट है मेरे फुल फेस के लिए, थ्री पंप्स। और इसको मैं डायरेक्टली अप्लाई कर रही हूँ और इसको मैं अपने ब्लेंडर की हेल्प से अप्लाई करूँगी। एंड अपने ब्लेंडर पे मैंने जस्ट देखिए किस तरह से लिया है, कुछ मिक्सिंग नहीं की मैंने इसमें। एंड then इसको डैप करना स्टार्ट करते हैं। जब भी मैं इसे अप्लाई करूँगी तो अपनी अंडर आई से थोड़ा सा छोड़ के इसे अप्लाई कर रही हूँ। और आप देखिए जब भी हम फाउंडेशन अप्लाई करते हैं, आप दोनों में देखिए डिफरेंस आपको विजिबल हो रहा होगा। जब भी हम फाउंडेशन अप्लाई करते हैं इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें कि छोटे-छोटे पोर्शंस में काम करें ताकि आपकी ब्लेंडिंग अच्छी हो, ठीक है। और इसको इस तरह से ही डैप करके आपने अप्लाई करना है। अब देखिए विंटर्स में क्या होता है, विंटर्स में हमारा makeup हल्का सा ड्राइनेस की तरफ चला जाता है, तो उसे रोकने के लिए हमने क्या करना है, ड्राइनेस की तरफ जाता है, उसे रोकने के लिए हमने सेटिंग स्प्रेज का यूज़ करना है अगर ड्राइनेस की तरफ आपका makeup जा रहा है तो। एंड then ये मैंने फुल कवरेज नहीं, ये जो मैं makeup कर रही हूँ ये मेरा फुल कवरेज नहीं है, ठीक है, ये फुल कवरेज makeup नहीं कर रही हूँ मैं, जस्ट पार्टी makeup के लिए आप ये प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं और इसका जो इफ़ेक्ट है वो काफ़ी अच्छा और फ्लॉलेस आएगा। देखिए मैं बिल्कुल छोटे-छोटे पोर्शंस में काम कर रही हूँ और छोटे-छोटे पोर्शंस में ही मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ। जस्ट हमने फाउंडेशन अपने ब्लेंडर पे लेना है एंड उसको डैप करना स्टार्ट करना है। ये जो फाउंडेशन मैंने लिया है एग्जैक्ट मेरी ही स्किन का है, एग्जैक्ट टोन मैंने लिया है। और इसको मैं जस्ट धीरे धीरे से अपना फाउंडेशन लूँगी एंड ब्लेंड करना स्टार्ट करूँगी। डैप फॉर्मेशन में ही हमने इसे फॉर्मेशन करना है। डैप फॉर्मेशन दिस वन, यही फॉर्मेशन आपने पूरे फेस पर रखनी है। देखिए जब भी हम ये फाउंडेशन का स्टेप करते हैं ना, हमारा जो फेस है वो हल्का सा क्या हो जाता है, फीचर्स जो हैं वो उसके ख़त्म हो जाते हैं। फीचर्स को हम बाद में निकालते हैं, मीन्स टू से कि अपनी कॉन्टोरिंग या ब्लश या ये सब चीज़ें करके अपने फीचर्स को हमें निकालना पड़ता है। अब देखिए, अब फेस आपको एकदम फ्लैट नज़र आ रहा होगा, एकदम फ्लैट नज़र आ रहा है ना, है ना। देखिए यहाँ पर मेरा फाउंडेशन जो है वो लग गया, जिसकी वजह से हल्की सी वाइट टोन में नज़र आ रही है, है ना। तो इसको हमने जस्ट ब्लेंड करना है, अपनी नेक पे भी कर लें, क्योंकि फिर आप कहते हो कि मैम आपकी नेक ब्लैक लग रही है, है ना, बोलते हो फिर आप। <laughs> देखिए ये जस्ट एक ट्यूटोरियल्स होते हैं जिस वजह से मैं नेक को ज़्यादा ब्लेंड नहीं करती या नेक पे मैं ज़्यादा फाउंडेशन वगैरह अप्लाई नहीं करती। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखें कि जब भी आप नेक पे अपना फाउंडेशन अप्लाई करें लाइट टोन का ही करें, ठीक है, अपने स्किन टोन का मत करें, थोड़ी सी एक टोन लाइट ही लें एंड then इसको ब्लेंड करें अच्छे से। जैसे ही ये आपका ब्लेंड हो जाएगा, मेरे लिए तो इतना सफिशिएंट है, मुझे इससे ऊपर नहीं चाहिए। मेरा थोड़ा सा फाउंडेशन इसमें बच भी गया है।
ठीक है, मेरा थोड़ा सा फाउंडेशन बच गया, आई थिंक टू पंप्स मेरे लिए सफिशिएंट थे। आ, तो अब हमने क्या करना है, अब हमने अपना जो है या तो आप सेटिंग स्प्रे करोगे अगर आपका makeup ड्राई हो रहा है, यानी अगर आपके makeup में लाइंस बन रही हैं ब्लेंडिंग करते वक्त, तो आपको सेटिंग स्प्रे करना है, जो कि जो वाली प्रीफिक्स होते हैं, जो आपने इस तरह के सेटिंग स्प्रेज आते हैं, आपने इनका यूज़ करना है, ठीक है। लेकिन मेरा makeup ड्राई नहीं हो रहा है, प्रॉपर है, जितना मुझे रिक्वायरमेंट है उतना चाहिए, क्योंकि ड्राई होने का चांस कहाँ पे होता है, जब आपकी आप अपने ब्राइड्स को रेडी करते हो तब आपके makeup के ड्राई होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो फिर अब हमने क्या करना है, अब लूज़ पाउडर लेंगे और उससे सेट करेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे लिया है मैंने मास्टर फिक्स का लूज़ पाउडर, जिससे कि मैं अपने makeup को सेट कर रही हूँ, ठीक है। ये है हमारे पास, और इसी की हेल्प से मैं अपने makeup को थोड़ा थोड़ा सा लूज़ पाउडर ले लूँगी और छोटे छोटे पोर्शन में अपने makeup को सेट कर लूँगी। आप इस तरह के जो लूज़ पाउडर के साथ इस तरह के आपके जो ब्लेंडर्स आते हैं पाउडर लगाने के लिए, उनका यूज़ कर सकते हैं, आप ब्रशेज़ का यूज़ कर सकते हैं। ये कम्प्लीटली आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या यूज़ करते हैं। ये आपको एक साटन फिनिश देगा, साटन टच देगा और आपको आपके फाउंडेशन को अच्छे से सेट कर देगा। आप देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो makeup बेस है ये हो चुका है सेट और बहुत ही अच्छा इफेक्ट आया है इसका।
सो फ्रेंड्स,
अब देखिए मैंने इसमें बिल्कुल भी हाई कवरेज नहीं किया है, हाई कवरेज किए नहीं किया तब भी इसमें बहुत ही अच्छा इफेक्ट आ रहा है। अब मुझे क्या करना है, अब मैं यूज़ करूँगी अपना कंटूर, एंड कंटूर के लिए मैंने अपना कंटूर किट लिया है और फोर शेड कंटूर है ये मेरे पास, और इसमें से मैं अपना कंटूर कर लेती हूँ। डार्कर शेड लूँगी मैं इसमें हल्के से, और इसकी और मैं यहाँ से टैप करना स्टार्ट करूँगी। जब भी कंटूर को ब्लेंड करेंगे हम अपवर्ड डायरेक्शन में करेंगे। देखिए कंटूर जब हम यहाँ पे लगाते हैं ना तो हम इसको अपवर्ड डायरेक्शन में ब्लेंड करते हैं, लेकिन कंटूर को जब हम अपनी जो लाइंस पे लगाते हैं तो उसे डाउनवर्ड पोर्शन में ब्लेंड करते हैं। तो दोनों में डिफरेंस, ठीक है, इसको अपवर्ड पोर्शन में ब्लेंड करते हैं। तो इसका ये प्रेस्ड फॉर्म में है, ये कौन सा है, प्रेस फॉर्म में। और सेम आपको इस साइड भी जस्ट इसे ब्लेंड करना है और इसको अपवर्ड डायरेक्शन में इसे ब्लेंड करना है और अपनी जो लाइंस पे भी आपने इसे कवर कर लेना है।
और अपने फोरहेड पे हम इसे कवर कर लेते हैं। इतना पोर्शन हमें इसमें हाइड करना ही पड़ेगा। एंड नोज़ के सराउंड बिल्कुल लाइट कंटूरिंग कर रही हूँ, बिल्कुल लाइट, ज़्यादा नहीं कर रही, तो बिल्कुल हल्की सी कंटूरिंग करनी है। तो कंटूर के बाद हमारे पास नेक्स्ट आता है हमारे ब्लशर्स। तो यहाँ पे हम अपने ब्लशर्स ले लेते हैं। ब्लशर्स को भी मैंने बैक से ही, जैसे मैंने कंटूर अप्लाई किया है ऐसे ही इसकी एप्लीकेशन करूँगी अपने ब्लशेस की भी, यहाँ से कंटूर के ऊपर और फ्रंट की साइड डायरेक्शन में लेकर आऊँगी इसे इस तरह से। ये हमारा ब्लश है, इसको हमने ब्लेंड करना है अब अच्छे से। और सेम इस साइड भी बिल्कुल कम क्वांटिटी में लें, ज़्यादा क्वांटिटी में ना लें, ठीक है, बिल्कुल कम क्वांटिटी में लेना है। और इसको एक्सेस प्रोडक्ट को हम निकाल देते हैं और इसे ही यहीं पे ही ब्लेंड करेंगे, थोड़ा सा अपवर्ड डायरेक्शन में इस फॉर्म में। यहाँ पे मेरा हल्का सा ज़्यादा ब्लश हो गया है, तो इसको मैं अपने ब्लेंडर की हेल्प से थोड़ा सा डैप करके लाइट कर लूँगी। अगर इस तरह की प्रॉब्लम आए तो अपने ब्लेंडर से डैप करके इसे लाइट कर लें। आ गया ना अच्छा इफेक्ट। सेम यहाँ पर भी देखिए कितना अच्छे से इफेक्ट आया है हमारा, है ना। देन जब आपका ब्लश का प्रोसेस कंप्लीट हो, अपने ब्लश को ना हल्का सा अपने नोज़ के ये वाला पार्ट होता है यहाँ पे भी अप्लाई कर लेंगे, बहुत ही अच्छा लगता है विंटर्स में स्पेशली, बिल्कुल हल्का सा, ठीक है ना। नेक्स्ट हमारा क्या है, हम अपने makeup को अब हाईलाइट कर लेंगे, फेस को हाईलाइट कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने हम ऑलवेज मैं मैक्सिमम टाइम क्रेलोन की आइवरी शेड ही यूज़ करती हूँ और इसको मैं अपने फेस पे इस तरह से अप्लाई करती हूँ एंड यहाँ पर भी एंड इस एरिया में। ये आप ना बाद में अप्लाई करेंगे तो ज़्यादा, यानी कि जैसे मैंने ब्लश करके अप्लाई किया है तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। और इसको हमने यहाँ पर मीन्स टू से कि अगर आपका ओवर ब्लश ब्लशेस वगैरह हो गए हैं तो ये आपको एक कवर कर देगा, उसको ओवरकम कर लेगा और आपको इफ़ेक्ट भी काफ़ी अच्छा देगा। और जो हमने देखी यहाँ पे हमने फाउंडेशन कम अप्लाई किया था ना, ब्लेंड होके आया था, वैसे अप्लाई तो नहीं किया था, तो इसी वजह से अब ये क्या करेगा, उसको हाईलाइट कर देगा, मीन्स टू से हमारे हाईलाइट एरिया को हाईलाइट कर देगा। और जो भी हमारी अनइवननेस है यानी कि जब हमने अपने एरिया को हाईलाइट करना उसे भी हमारे प्रॉपरली अपने फेस के फीचर्स को निकाल के दिखाएगा। और देखिए सबसे अच्छी बात मैं आपको ये बताती हूँ, देखिए जब भी आप ये वाला प्रोसेस करें तो जैसे कि मैं कर रही हूँ, आपने जस्ट वहीं पे ही ब्लेंड करना है जहाँ पे आपने ये प्रोडक्ट अप्लाई किया है, सारे में नहीं करना। जहाँ पे ये प्रोडक्ट अप्लाई किया वहीं पे ब्लेंड करना है इस तरह से, जस्ट डैप फॉर्मेशन में इस तरह से आपने इसे ब्लेंड करना है। अब आप देखिएगा, अब देखिए आप कहते हो कि फाइन लाइंस आ जाती हैं, क्यों आती हैं आपकी फाइन लाइन? जब आप एक्सेस में प्रोडक्ट लगाओगे ना तब आपकी लाइंस आएंगी। एक्सेस में प्रोडक्ट नहीं लगाना है, बिल्कुल भी नहीं लगाना है। जितनी रिक्वायरमेंट है उतना ही प्रोडक्ट लगाएं, अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंग लगाएं। एंड इसको इस तरह से ब्लेंड कर लें। ब्लेंडिंग प्रोसेस आपका काफ़ी अच्छा होना चाहिए। अब आप देखिए फेस के फीचर्स आ गए, दिखाई दे रहे हैं। अगर आपको कोई ब्लश वगैरह कंटूर वगैरह जो एक्सेस लग रहा था अब नहीं लग रहा होगा, है ना। लेकिन अभी यहाँ पे सफिशिएंट नहीं है, अभी हमने इसे क्या करना है, बेक करना है। तो यहाँ पे मैंने अपना ट्रांसलूसेंट पाउडर लिया है, ठीक है, और इसको मैं जस्ट अपने हैंड पे ले रही हूँ और अपने makeup को बेक कर लेते हैं। ब्रश की ब्रश पे अपना ट्रांसलूसेंट पाउडर लिया, ये वाइट कलर का होता है, डोंट वरी, ये वाइटनेस इफेक्ट नहीं देता, वाइट इफेक्ट नहीं देता है, ठीक है। तो इस चीज़ में आप टेंशन ना लें, ये बिल्कुल भी वाइट इफेक्ट नहीं देगा। इसको लगाएं एंड जहाँ पे आपने अपना फेस हाईलाइट किया था वहीं वहीं लगाना है। अब देखिए ये वाला फॉर्मेशन आया और इसको एक दो मिनट के लिए आपको लीव करना है। ड्राई स्किन है तो तभी रिमूव कर दें, अगर आपकी ऑयलीनेस ज़्यादा है तो थोड़ी देर लगा के रखें। एंड रिमूव कैसे करना है, है ना, जस्ट इसको जैसे आपने लगाया था उसी पोर्शन में इसे निकाल दें, ये ईजिली चला जाएगा। ये देखिए कोई प्रॉब्लम आया नहीं ना आया, ईजिली चला गया ना, है ना, कोई इफेक्ट नहीं दिखा, कोई वाइट कलर का इफेक्ट नहीं दे रहा, नहीं ना दे रहा, तो ईजिली ये चला जाएगा। और सबसे अच्छी बात है कि बहुत ही अच्छे से बेक कर देगा आपके makeup को और बहुत ही अच्छा इफेक्ट आपके फेस को देगा। ये देखिए अब आपके फेस के फीचर्स जो है बहुत ही अच्छे से नज़र आएंगे। इसको करने से आपके फेस के फीचर्स बहुत ही अच्छे से नज़र आते हैं।
अब देखिए आपको क्या मेरे makeup पे लाइंस दिखाई दे रही हैं? नहीं ना दिखाई दे रही। तो makeup lines ऐसे नहीं आती जैसे आप कह रहे हो कि लाइंस आ जाती हैं, ऐसे बिल्कुल भी नहीं आती है। लाइंस क्या भी रीज़न होते हैं कि आपने प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा लगाया है, एक्सेस में लगाया है, बहुत कोई कुछ भी रीज़न हो सकता है। नेक्स्ट हम अपने हाईलाइट कर लेते हैं। यहाँ पे हमने ब्रिक ली है, हाईलाइट ब्रिक ली है यहाँ पे ये वाली, और इसमें हर तरह के शेड्स हैं और इसको मैं हाईलाइट कर लेती हूँ अपने फेस को, एंड this one, इस पार्ट को मैंने हाईलाइट करना है। और देखिए कितना अच्छा ग्लो आ रहा है, है ना, कितना अच्छा इफेक्ट आ रहा है इसका। तो इस तरह से आप अपने फेस को अच्छे से हाईलाइट कर सकते हैं। एंड then अपने नोज़ के सेंटर में एंड इस वाले पार्ट को एंड this one. देखिए हमारा जो makeup है ये बेस जो है ऑल कंप्लीट हो चुका है, है ना। देन लिपस्टिक शेड जो भी हमने स्विस ब्यूटी का यहाँ पर आ, लिया है, स्विस ब्यूटी की ये हमारे पास है रेड शेड, ठीक है। और इस पे मैं लिपस्टिक जो है वो अप्लाई करेंगे। सबसे पहले लिप लाइनर लगा रहे हैं। देखिए इससे मैं भी पहले इसको कवर कर लेती हूँ। लिप लाइन सिर्फ आउटर पे नहीं, मैं उसको उससे ही कवर भी करूँगी अपने लिप्स को, और इससे हम इसे कवर कर लेते हैं, जिसे कि हम ओम्ब्रे इफेक्ट में लगाएंगे। अब हमारा सेंटर आ गया, तो सेंटर को कवर करने के लिए मैंने एक डार्क शेड चूज़ करूँगी। तो यहाँ से मैं एक डार्क शेड चूज़ कर रही हूँ, दैट इज़ मरून शेड, और जस्ट सेंटर कवर करना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा लिपस्टिक का पार्ट हो चुका है कंप्लीट, जिसमें हमने रेड और मरून का कॉम्बिनेशन किया है। देखिए आउटर आपको रेड लग रहा होगा, अंदर हल्का सा मरून शेड आ रही होगी एंड ये ओम्ब्रे इफेक्ट है। सो फ्रेंड्स, ये तो हो गया हमारा लिपस्टिक का पार्ट कवर एंड हम एक पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि रह रहा है वो क्या है, अब आपको कहोगे कि मैम आई शेडो तो किया ही नहीं है ना, तो आई makeup हम कर लेते हैं और देखते हैं हमारा कंप्लीट इफेक्ट क्या आया है, है ना। तो आई makeup भी हम इसमें कंप्लीट कर लेते हैं और देखते हैं। सो फ्रेंड्स, ये है हमारा आज का makeup लुक, हमारा ये हमारा आई makeup और ये हमारा कंप्लीट makeup लुक। तो आप आ, जो है आपको ये makeup जो है पसंद आया होगा और आपके makeup में लाइंस क्यों पड़ जाती है, क्यों जो है आपको क्या नहीं करना चाहिए आपको पता लग गया होगा। ओवर लेयरिंग makeup में बिल्कुल भी ना करें, जितनी रिक्वायरमेंट है उतना ही makeup करें, तभी आपको एक अच्छा और ग्लैम लुक makeup मिल सकता है। तो ये हमारा आज का makeup है फ्रेंड्स, देखिए कि और आपको ये makeup डेफिनेटली पसंद आया होगा और कितना ब्यूटीफुल लुक आया है, है ना। और हमारे आई makeup भी बहुत ही स्टनिंग है। तो so friends, I hope so कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। और thank you video देखने के लिए और और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty And Hairstyles में सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.